डिस्क्लेमर, ये एक roast video है, तो अगर अपने फेवरेट सीरियल की बेइज्जती देखकर आपका पिछवाड़ा जल जाए तो कृपया मेरे comment बॉक्स में आकर ना हगे। सरकार ने जो शौचालय दिया है उसका प्रयोग करें। धन्यवाद।
हाँ जी, आज हम बात करने वाले हैं उसी सीरियल के बारे में जो सीरियल फेयर एंड लवली से इंस्पायर होकर निकला है। सीधे शब्दों में कहूँ तो ये सीरियल सुंदर ना दिखने वाले लोगों को सिंपैथी दे रहा है या डरा रहा है, वो समझ पाना बहुत मुश्किल है। डायरेक्टर के हिसाब से अगर तुम सुंदर नहीं हो तो तुम्हें कहीं इज्जत नहीं मिलेगी। तुम्हारी खुद की माँ तुम्हें सेक्सी दिखाने के लिए अजीब अजीब हरकतें करवाएंगी। तुम्हारी पूरी फैमिली तुम्हें किसी के साथ भी, मतलब किसी के साथ भी बांध देंगी। चाहे उस घर में तुम्हें कितना भी जलील करे, चाहे काम वाली बाय बना के रखे, चाहे तुम्हारी सास तुम्हें बार बार जान से मार डाले, चाहे तुम्हारा सो कॉल हस्बैंड हजार बार शादी क्यों ना कर ले, पर फिर भी तुम्हें उसी घर में रहना होगा, क्योंकि तुम्हारा मन है सुंदर। तुम भले ही शक्ल से इस दुनिया की नहीं लगती, पर फिर भी तुम कभी मेकअप नहीं कर सकती, क्योंकि मेकअप का आविष्कार तो हुआ ही है पिछवाड़े में खिसने के लिए, और जो मेकअप लगाते हैं वो तो पैदाइशी चूती। तो सीरियल के स्टार्टिंग में आती है हमारी हीरोइन, जो अपना भरपूर बेइज्जती करवा रही होती है, वो भी इन महाशय से। ये खुद को मियाँ खलीफा का बॉयफ्रेंड समझता है, वो भी पिछले जन्म का, जिसको लड़कियां देखकर सीधा कोमा में चली जाती है, वो हीरोइन को ताना मार रहा है, वो भी सुंदरता के ऊपर। बस यही चुमुलाल नहीं बल्कि ये तीनों भी। ये वही लड़के हैं जो बचपन से अपने घर की काम वाली पर लाइन मार रहे थे, पर फिर भी काम वाली इन्हें छोड़कर रामू काका के साथ भाग गई। जिन्हें काम वाली तक ने भाव नहीं दिया, वही लड़के हीरोइन को बहन जी बोल रहे हैं। इससे अच्छी शुरुआत क्या ही हो सकती है। ये है हमारी हीरोइन ruchita, पर हम इन्हें हीरोइन जी बुलाएंगे। सीरियल के हिसाब से ये काली है। शायद सीरियल के डायरेक्टर जी ने इन्हें नहीं देखा, अगर देखते तो हीरोइन उनको काली नहीं लगती। इन्हें देखो और हमारी हीरोइन को देखो, लग रही है ना हमारी हीरोइन कितनी गोरी। सब नज़रिए की बात है। जैसे मैं जब अकेली होती हूँ तो दुनिया की सबसे सुंदर लड़की मैं ही तो हूँ, पर जब मेरी दो सहेली के साथ निकलती हूँ तो एक लक्ष्मी और दूसरी सरस्वती और बीच में मैं महाकाली। तो अब आते हैं हमारे हीरो पर। सीरियल की शुरुआत में हीरो हीरोइन की फोटो देखते ही कहता है, ये बहन जी टाइप्स लड़कियां और मैं ज़मीन आसमान की तरह होते हैं, ना तो कभी मिलते हैं और ना तो मिल सकते हैं। और फिर वही हीरो कुछ एपिसोड के बाद क्यों आ गए ना ज़मीन पे। इसलिए कहते हैं कि आसमान में चाहे कितना भी उड़ो पर पैर हमेशा ज़मीन पे होना चाहिए। वैसे इस सीरियल में हीरो का कोई खास काम नहीं है, हमेशा दुखी आत्मा वाले एक्सप्रेशन लेके घूमता है और बस हीरोइन जब मर जाए तो रोने की एक्टिंग, और हीरोइन की मौत के बाद दूसरी शादी। अब तक ये तीन शादी कर चुका है और एक को वेटिंग लिस्ट में रखा है। और ये सारी शादियां करवा रहा है कौन? इसकी माँ। और इसकी माँ की जितनी भी तारीफ करो वो कम है।
कंट्रोल।
ये दूसरे सीरियल के सांप से, आई मीन सास से अलग है। ये जोक की प्रजाति से बिलोंग करती है। इन्हें इंसानों का खून चाहिए और इन्हें अपनी बहू का। ये अपनी बहू का इतनी बार खून कर चुके हैं जितनी बार इन्होंने पूरी ज़िंदगी में घर का काम नहीं किया होगा।
काश घर का काम ही कर लेती तो दिमाग में इतने उल्टे सीधे आइडियाज आते ही नहीं। असल में सीरियल के सारे कांड के पीछे नौकरों का ही तो हाथ होता है। अगर इन नौकरों का काम ये खुद कर लेती तो दिमाग ठीक जगह काम करता, दिमाग में अजीबोगरीब साजिश नहीं आते। और इनको कभी गलती से कोई काम करने को कह दो तो, तो इनकी उम्र बढ़ जाती है और इनके अंदर से हजारों बीमारियां सामने आती है। पर यही कोई साजिश करनी हो तो उछल उछल के आगे आते हैं। अब आते हैं इस सीरियल के कुछ विशेष कार्यों पर। इस सीरियल के महान फैमिली को कभी पता ही नहीं चलता कि इनकी बहू हजार बार मर चुकी है और वापस भी आ चुकी है। ये लोग सुंदर मन में इतना घुस चुके हैं कि ये लोग भूल गए हैं कि बॉडी में एक दिमाग भी है और उसे यूज़ भी करना होता है। जैसे कि हमारी हीरोइन ने थोड़ा सा मेकअप क्या कर लिया, इन्होंने इसे पहचाना ही नहीं। इतने सालों से साथ में रहने वाली इंसान को इतने सामने रहकर भी नहीं पहचाना। ऊपर से ये महान प्राणी जिस बहू को काली होने पर बार बार मार डालती है, वही बहू थोड़ा सा मेकअप करके क्या आ गई, उसी से अपने बेटे की शादी करवाने चली है। इसकी सास किसी को नहीं छोड़ती है, घर में कोई भी लड़की आए बस उसी के साथ हीरो की शादी करवा देती है। पता नहीं कितने लोगों से मार भी खा चुकी है पर फिर भी नहीं सुधरी। इसे इसकी बहू क्या कितने प्रकार के भगवान ने भी कोशिश किया पर नहीं सुधार पाए। ये लोग इतने अमीर हैं कि बात बात पर हर बात पर पार्टी करते हैं और उस पार्टी में थीम भी होता है, जैसे कि ये ये कोई थीम है पार्टी का तो पता नहीं, पर ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे तेरहवीं चल रही है और ये दोनों इस तेरहवीं के दो भटकती हुई आत्माएं। पता नहीं और क्या क्या देखना पड़ेगा। अरे हाँ, इन्हें कैसे भूल गए, ये है इंटेलिजेंटों का सरदार। इनके ज़िंदगी में और कोई काम धाम ना होने पर ये अपनी नौकरानी यानी हमारी हीरोइन जी की टेस्ट ले रही है। नौकरानी, सीरियसली ये तुम्हें किस साइड से नौकरानी लग रही है? और कौन सी नौकरानी ऐसी साड़ियाँ पहनकर निकलती है लोगों के घर में काम करने के लिए? नौकरानी तो ऐसी, आई मीन ऐसी लगती है। और इनकी परीक्षाएं, आय हाय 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 हाय, इनकी परीक्षाओं का ना तो सर है और ना तो पैर। घर के काम से दूर दूर तक, बहुत दूर तक कोई नाता नहीं है। हीरोइन जी की आंखें और मुंह को बांधकर उन्हें सिलाई करने को दिया जाता है। इतने सारे चावल में से सारे कंकड़ों को निकालने के लिए कहा जाता है और इन कांच के ऊपर से खाली पैर चलने को कहा जाता है। और अगर हीरोइन इसमें फेल हो गई तो हीरोइन को इस घर में काम करने का सौभाग्य नहीं मिल पाएगा। पर हमारी हीरोइन का तो मन है सुंदर, तो वो ये घर छोड़ के कभी नहीं जाएंगी, किसी भी हालात में नहीं जाएंगी। तो हमारी हीरोइन ने अपने अंदर की शक्ति को जगाया और पहली परीक्षा में अंधे और गूंगे होने की एक्टिंग करते हुए सुई में बिना देखे धागा डाल दिया। अब ये मत पूछना कैसे। और कार्डबोर्ड में कलाकारी किया और कुछ तो क्या पता नहीं क्या किया, पर सिलाई कंप्लीट कर दिया। पर एक मिनट, ये कार्डबोर्ड में तो ऐसा बना है और कपड़े में ऐसा क्यों?
और ये बीच के चार गोल इतने सही जगह कैसे बन, और ये गोल तो तुमने कार्डबोर्ड में बनाया ही नहीं था। तो नेक्स्ट परीक्षा में हीरोइन कंकड़ निकालने के लिए सारे चावल को पक्षियों को दान कर देती है। कहा था ना ये लोग बहुत अमीर हैं, और इतने अमीर है कि अपनी ज़िंदगी के सारे काम धाम छोड़कर एक नौकरानी के टेस्ट के पीछे पड़ी है। पर ये कौन से पक्षी है जो इतने सारे लोगों को सामने देखकर भी सारे के सारे चावल खा गए? लगता है बहुत दिनों के भूखे होंगे बेचारे। फिर क्या, नेक्स्ट परीक्षा में तो हीरोइन यू जीत गई। हाँ वो कांच के ऊपर गिर गई थी, पर उससे क्या होता है। कहा ना हीरोइन के पास अंदरूनी शक्तियाँ है, भगवान उससे खुद टाइम निकाल कर मिलने आते हैं, और भगवान के पास कुछ ज़्यादा टाइम बच गया तो खुद ही हीरोइन बन के आते हैं। और इसे देखो, भगवान पर ही लाइन मार रहा है। सब किस्मत की बात है। पर एक बात तो कहना पड़ेगा कि हमारी हीरोइन सच में बहुत अच्छी है। इतनी अच्छी है इसीलिए शायद उसकी सास हमेशा उसे स्वर्ग में भेजने की तैयारी करती रहती है। अब इतने अच्छे लोगों की जगह यहाँ पे थोड़ी है। तो बस जैसे आप लोग मेरा वीडियो नहीं झेल पा रहे वैसे ही मैं भी इनका सीरियल और नहीं झेल पा रही हूँ। और आप लोग बैकग्राउंड साउंड सुनकर समझ ही चुके होंगे कि इस दुनिया के सारे इंसान और सारे कुत्ते मेरे बैकग्राउंड में भौंकने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। पर हाँ, अगर आप इतने दूर आ ही गए हो तो सब्सक्राइब कर देना। तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में।